नमो नमः। मैं dr Madhu Sharma, सहायक आचार्य संस्कृत, बीए तृतीय वर्ष का प्रथम प्रश्न पत्र है धर्म और दर्शन, जिसके अंतर्गत हम अध्ययन कर रहे हैं भारतीय दर्शनों का सामान्य परिचय, भारतीय दर्शन के सिद्धांत, विशेषताएँ और भारतीय जो दर्शन हैं उन दर्शनों में अलग अलग दर्शनों में जो सिद्धांत जो दिए गए हैं प्रमुखता से उनका अध्ययन कर रहे हैं। पूर्व में हमने चार्वाक दर्शन की प्रमाण मीमांसा का अध्ययन किया। आज हम अध्ययन करेंगे सांख्य दर्शन के सत्कार्यवाद का। सांख्य दर्शन के जो रचयिता हैं वो महर्षि कपिल हैं। सांख्य दर्शन का मुख्य ग्रंथ है कपिल का तत्व समाज। सांख्य दर्शन का जो प्रमाणिक जो ग्रंथ है वो ईश्वर कृष्ण की सांख्य कारिका है, जिसके अंतर्गत सांख्य दर्शन का हमें पूर्ण परिचय प्राप्त होता है। सांख्य दर्शन का भी मुख्य उद्देश्य सभी दुखों से मुक्ति पाने के निमित्त तत्व ज्ञान की प्राप्ति करना है। सांख्य दर्शन में दो मूल तत्वों को माना गया है, प्रकृति और पुरुष। सांख्य दर्शन के मुख्य मुख्य जो सिद्धांत हैं उनमें सर्वप्रथम जो अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्धांत है वो है सत्कार्यवाद। सांख्य दर्शन का यह मुख्य आधार है। प्रश्न यह है कि कार्य की सत्ता उसकी उत्पत्ति से पूर्व कारण में रहती है या नहीं। न्याय वैशेषिक और बौद्ध दर्शन उत्तर देते हैं कि नहीं। यदि उत्पत्ति से पूर्व ही कार्य की सत्ता विद्यमान थी तब फिर उत्पन्न होने का अर्थ क्या रह जाता है और निमित्त कारण का प्रयोजन क्या रह जाता है। यदि मिट्टी में घड़ा पहले से ही मौजूद था तो फिर कुम्हार को मेहनत करके चाक घुमाने की क्या ज़रूरत थी। इसके अलावा यदि कार्य पहले से ही उपादान कारण में मौजूद था तो फिर हम कार्य कारण का भेद किस प्रकार करते हैं? मिट्टी और घड़ा दोनों के लिए एक ही नाम का प्रयोग क्यों नहीं करते? मिट्टी का जो लोधा है वो ही घड़े का काम क्यों नहीं करता? यदि यह कहा जाए कि दोनों में, मिट्टी में और घड़े में आकार का भेद है, तब ये स्वीकार करना होगा कि कार्य में कोई वस्तु ऐसी है जो कारण में नहीं थी, अर्थात कार्य वास्तविक रूप से कारण में विद्यमान नहीं था। यह सिद्धांत, अर्थात कार्य अपनी उत्पत्ति से पूर्व कारण में विद्यमान नहीं रहता, यह असत्कार्यवाद कहलाता है। सांख्य दर्शन असत्कार्यवाद का खंडन करते हुए सत्कार्यवाद का प्रतिपादन करता है। इसके लिए वह दो युक्तियाँ देता है कि यदि कार्य वस्तुतः कारण में अविद्यमान रहता है तो किसी भी प्रयत्न से उसका आविर्भाव नहीं होता। क्या बालू से आप तेल निकाल सकते हैं? क्या आकाश को मथकर मक्खन तैयार किया जा सकता है? तिल को पिरोने से तेल निकलता है क्योंकि तिल में तेल पहले से मौजूद था, वह विशेष अवस्था में प्रकट होता है। इसलिए जो निमित्त कारण है उसका काम इतना ही है कि वह उपादान कारण में अप्रत्यक्ष रूप से वर्तमान कार्य को प्रत्यक्ष कर दे। दूसरे शब्दों में, कर्ता के व्यापार से जिस कार्य की उत्पत्ति होती है वह वस्तुतः अभिव्यक्ति मात्र है। देखने में आता है कि किसी खास कार्य का प्रादुर्भाव खास कारण से होता है। जैसे दही तब बनेगा, दही जब भी बनेगा तब दूध से ही बनेगा, तेल तभी निकलेगा तिल से ही निकलेगा, और मिट्टी से आप दही नहीं बना सकते, ना बालू से तेल निकाल सकते हैं। इससे सूचित होता है कि विशेष कार्य विशेष कारण में पहले से ही मौजूद रहता है, नहीं तो किसी भी कारण से किसी भी कार्य की उत्पत्ति संभव होती। जैसे तेली को तेल तैयार करने के लिए तिल या सरसों की ज़रूरत नहीं पड़ती, वह चाहे जिस किसी भी चीज़ से तेल निकाल देता। इससे सिद्ध होता है कि कार्य अपनी उत्पत्ति से पूर्व कारण में रहता है। एक अन्य युक्ति वो देते हैं कि केवल समर्थ कारण में अभिष्ट कार्य की प्राप्ति हो सकती है। इससे सिद्ध होता है कि कार्य सूक्ष्म रूप से अपने कारण में विद्यमान था, अर्थात कार्य उत्पन्न होने से पूर्व अव्यक्त अवस्था में रहता है।
दूसरा, यदि कार्य सचमुच कारण में अविद्यमान रहता तो इसका अर्थ यह होता कि असत से सत की उत्पत्ति होती है, अर्थात शून्य से किसी वस्तु का प्रादुर्भाव हो जाता है, जो सर्वथा असंभव है। वस्तुतः कार्य कारण से भिन्न नहीं है, किंतु अभिन्न है। एक ही वस्तु की व्यक्त और अव्यक्त अवस्थाओं को हम कार्य कारण कह देते हैं। सूक्ष्म दृष्टि से देखने पर कपड़ा अपने धागों से पृथक वस्तु नहीं है और न टेबल अपने लकड़ी से भिन्न है। मिट्टी का घड़ा वस्तुतः मिट्टी ही है, पत्थर की मूर्ति वस्तुतः पत्थर ही है। इन सब बातों से सांख्य यह निष्कर्ष पर पहुँचता है कि कार्य अपनी अभिव्यक्ति से पूर्व भी कारण में विद्यमान रहता है। इसी सिद्धांत को सत्कार्यवाद कहते हैं। सत्कार्यवाद के भी दो रूप हैं, परिमाणवाद और विवर्तवाद। परिमाणवाद के अनुसार कार्य की उत्पत्ति का अर्थ है कारण का सचमुच रूपांतरित होना, जैसे दूध का परिणाम है दही, मिट्टी का परिणाम है घड़ा। यहाँ दूध और मिट्टी के वास्तविक रूपांतर या विचार होने से ही दही और घड़े का प्रादुर्भाव होता है। यह सांख्य का मत है। द्वितीय मत है विवर्तवाद, जो अद्वैत वेदांत का मत है। उसका कहना है कि कारण में जो विकार या रूपांतर परिलक्षित होता है वह वास्तविक नहीं है, एक आभास मात्र है। रस्सी में केवल सांप की प्रतीति मात्र होती है, सांप की सत्ता उसमें नहीं आ जाती। इसी प्रकार जो नाना विकार हमें परिलक्षित होते हैं वे भ्रम या आभास मात्र हैं। यथार्थतः ब्रह्म का रूपांतर नहीं होता, वह शाश्वत रूप से एक सा बना रहता है, फिर भी हमें वह नाना रूपात्मक जगत के रूप में बदलता हुआ सा मालूम पड़ता है। इस मत के अनुसार कार्य कारण का वास्तविक रूपांतर नहीं है, बल्कि विवर्त मात्र है। विवर्तवाद अद्वैत वेदांत का मत है और परि-, परिणामवाद सांख्य का मत है। ये सत्कार्यवाद जो है वो परिणामवाद को सिद्ध करता है और सांख्य परिणामवाद को मानता है, यथार्थ विकार को मानता है। इन्हीं विचारों से आगे जो हम सृष्टि की प्रक्रिया को समझते हैं वहाँ पर ये विचार कार्य करते हैं। इस प्रकार सांख्य दर्शन का जो मुख्य सिद्धांत है वो सत्कार्यवाद है कि कार्य की सत्ता उसकी उत्पत्ति से पूर्व भी कारण में रहती है। यह सत्कार्यवाद है।